तो हे गाइस, कैसे हो आप सब? GamingNews15K here. And guys, कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि आपको क्या लगता है लैन इवेंट पर प्लेयर्स को कौन सा डिवाइस मिलना चाहिए खेलने के लिए। एंड आप में से 70% which is more than 3000 लोगों ने बोला था कि आईफोन। तो क्या प्लेयर्स को सच में आईफोन मिलने वाला है? एनीवेज गाइस, चलो फटाफट से आगे बढ़ते हैं वीडियो में, जहाँ पर पहली अपडेट निकल कर आती है बीजीएस की तरफ से। तो गाइस, कल तक बीजीएस द ग्रैंड फाइनल्स का लास्ट डे एंड उसकी ओवरऑल स्टैंडिंग आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, जहाँ पर नंबर वन पर रहे हैं केमिन ई स्पोर्ट एंड नंबर फाइव पर है टीम soul विद 85 पॉइंट। बाकी अदर क्वालिफाइड टीम की ओवरऑल स्टैंडिंग भी आप स्क्रीन पर देख सकते हो। एंड अगर हम टीम Godlike की बात करें तो वो रहे हैं हैशटैग 42 पोजीशन पर विद 42 पॉइंट, विच मींस अभी के लिए वो बीजीएस के राउंड थ्री के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाए। एंड जितनी भी टीम यहाँ से क्वालिफाई नहीं कर पाई उनको वापस से ही राउंड टू खेलना होगा। बट गाइस, Godlike की परफॉर्मेंस जो कि हमको पिछले कुछ दिनों से ज्यादा अच्छी देखने को नहीं मिल रही थी, फाइनली वो हमको उनके पुराने वाले रूप में दिखे। एंड फिर ये चीज के रिलेटेड लोल्स ने भी रिएक्ट किया एंड साथ ही में उन्होंने बात की कि who might be new IGL of team GodLike, तो आप खुद ही देख लीजिए।
मैं बोला यार तुम तो क्वालिफाई हो गए बट मैं तो सैड ही हूँ। Godlike यार लास्ट मैच कितना प्यारा खेले भाई वो लोग, साला ओल्ड वाइब्स आ गई थी मेरे को कि भाई जहाँ भी बंदे दिख रहे घुस के पेल रहे हैं। बस ये पता है एक मैच अच्छा चले जाता ना, वो जो तीन तीन मैच खराब हुई थी अपने, अभी वो लोग, अ, राउंड थ्री पहुंच जाते हैं, बट सिर्फ एक ही राउंड क्लियर करना है, वो लोग कर लेंगे। अभी है टाइम है, नौ दस दिन का गैप है, वो गैप में वो लोग देखेंगे क्या करना क्या नहीं, क्या क्या चेंजेस लाना है। देखो फॉर्म में आ गए, वैसा नहीं है, कंटिन्यूस वो लोग खेले ना, मेरे को लग रहा है ये लोग ये टीम से ही खेलेंगे जब तक सर मेरे को देख के लग रहा है ना ये लोग बहुत अच्छा खेल रहे हैं, बट आईजीएल कौन कर रहा है ये अभी भी ट्रिकी चीज़ है मेरे लिए। जब तक लग रहा है neyoo कर रहा रहेगा, क्योंकि जब वो neyoo मेरे साथ खेलता था स्क्रिम्स वगैरह तब neyoo ही सारे कॉल्स देता था। अभी मेरे को लग रहा है पर्सनल ओपिनियन, बाकी जो भी कर रहा है बहुत सही कर रहा है।
और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है bgmi की तरफ से। तो गाइस कल था इसमें launch week plus super weekends का लास्ट डे एंड उसकी ओवरऑल स्टैंडिंग को आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो, जहां पर नंबर वन पर रही है blind e sport with 277 point. And guys बाकी अदर टीम्स की ओवरऑल स्टैंडिंग भी आप स्क्रीन पर देख सकते हो। एंड साथ ही में वो टीम जो कि bgmi में हमको आगे देखने को नहीं मिलेगी, जिसके बाद ऑलरेडी हम तीन दिन पहले कर चुके हैं। एंड गाइस जैसे कि मैंने आपको बताया था, इसके लास्ट डे पर जो भी टॉप फोर टीम्स रहेंगी उनको डायरेक्ट स्लॉट मिल जाएगा ग्रैंड फाइनल्स के लिए। एंड वो बन गए हैं team blind, insane, Marcos gaming and global e sports. So yeah guys, many congratulations to all the team from our side. और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है bgmi में डिवाइस इशू के रिलेटेड। कल की वीडियो में गाइस ऑलरेडी हमने इसके रिलेटेड बात की थी एंड साथ ही में मैंने आपसे पूछा था कि आपको क्या लगता है कि प्लेयर्स को कौन सा डिवाइस मिलना चाहिए। एग्जैक्टली तो गाइस मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ एंड शायद मुझे नहीं पता, बट जो चीज भी आपने मैक्सिमम वोट की थी वो ऑलरेडी हो रही है। एंड गाइस साथ ही में जैसे कि हमने कल की वीडियो में देखा था जहाँ पर टीम soul के साथ में काफी पिंग इशू हो रहा था, फिर टीम soul ने वो ऑफ कर दिया था। एंड इसके बाद जब goldy bhai आया है तो वहां पर काफी सारे लोग ये चीज के रिलेटेड उनसे पूछ रहे थे, जिस पर रिएक्ट करते हुए goldy bhai ने ये कहा।
The matter is there was problems since they shifted the devices. Device shift होने के बाद से उनको दिक्कत हो रही थी, उनको क्या बहुत सारे और प्लेयर्स को भी हो रही थी। वो कई दिन से कंप्लेंट कर रहे थे, कोई सुनवाई नहीं हो रही थी। खुद की भी इंटीग्रिटी होती है ना, ठीक है, स्पोर्ट की इंटीग्रिटी होती है, बट स्पोर्ट के साथ एक इंडिविजुअल खुद की भी तो इंटीग्रिटी होती है ना। आज टीम वॉक ऑफ करेगी, जरूरत पड़ेगी तो कर देंगे भाई।
कई दिन से हो रहा था, फिर चैट में लोग गालियाँ देते हैं हमारी टीम को, मेरे प्लेयर्स इतने सस्ते और इतने फ्री है नहीं। हाँ परफॉर्म नहीं करेंगे, गाली खाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, हम भी देते हैं। किसी और की वजह से गाली खाएंगे वो सह के नहीं लेंगे हम। Your tweet, अरे बात ट्वीट का है ही नहीं ना, बात है जो बात एक्चुअल फैक्ट है फैक्ट है। ट्वीट का क्या बात है उसमें? I stood for my boys, I will. मेरे को उसको उनको गाली देने का हक होता है। जब मैं उनको पीठ पीछे गाली देता हूँ, जब मैं उनको पीठ पीछे भरता हूँ, तो थोड़ी कोई सुनता है। वही लोग सुनते हैं ना, वही लोग सुन के लेते हैं। और जब वो लोग उन लोग का पब्लिक मॉकरी बनता है और पब्लिक ऑडियंस उनका मजाक बनाती है इतनी लाखों की तादाद में, तो उनको डिफेंड करने में मैं ही आगे आऊँगा ना भाई, और कौन आएगा। अपना हंड्रेड परसेंट दे के भी गाली खाना is not, वो सह के नहीं लेंगे अपन, सिंपल सा बात है।
और गाइस नेक्स्ट अपडेट भी है ये सेम मैटर के रिलेटेड जो कि निकल कर आती है Sid भाई की तरफ से। तो उन्होंने एक्चुअल रीजन को रिवील किया कि क्यों टीम soul को इतना बड़ा डिसीजन बनाना पड़ा, तो आप खुद ही देख लीजिए।
तो उससे हुआ क्या कि वहाँ से वो लोग क्यों बाहर निकल आए, क्योंकि दिन भर वो लोग ने बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ग्राइंड किया था यार एंड्रॉइड पे, बहुत ज़्यादा, और फुल एकदम मोटिवेटेड आए थे। उसमें भी एक और अनफॉर्चुनेट सिचुएशन ये हो गया कि neyoo ने वायरल पकड़ लिया, तो Neyoo was suppose to play yesterday, Neyoo ने वायरल पकड़ लिया तो neyoo नहीं अभी खेल पा रहा है। तो और हम लोग का थोड़ा सा मेंटल गेम में भी पिंग का इशू है और हुआ, तो वो लोग बाहर ही आ गए सीधा कि नहीं हो सकता, क्योंकि and I kind of support that thing because point नहीं है, मतलब हम लोग अच्छा खेल के भी you know it's it's not it won't make a difference. आज प्रॉब्लम ये हो रहा है कि यहाँ पे ना सब लोग को नहीं हो रहा है, तो उसके वजह से सब लोग नहीं बोल पा रहे, कभी किसी के साथ हो रहा है, कभी किसी के साथ नहीं हो रहा है। तो कोई टीम अगर अच्छा खेल जा रही है वो गेम में तो वो लोग कुछ नहीं बोलते, वो लोग चुप बैठ जाते हैं क्योंकि उनके साथ हुआ नहीं है। बट इनफैक्ट रियलिटी है कि सबके साथ कभी ना कभी किधर ना किधर वो थोड़ा सा पिंग इशू हुआ है।
और गाइस नेक्स्ट अपडेट निकल कर आती है आई फ्लिक की तरफ से। तो गाइस अगर आपको याद है तो ये वाली वीडियो में मैंने आपको आई फ्लिक एंड ghatak bhai की स्टोरीज दिखाई थी, जहां पर उन्होंने एक दूसरे को काइंड ऑफ रिप्लाई किया था। बेसिकली गाइस वहां पर पहले neyoo ने ये बोला था कि might be possible new man godlike की सेकंड लाइन अप होने वाले, जो कि बाद में आकर उन्होंने डिक्लाइन कर दिया था। तो गाइस वो चीज के रिलेटेड आई फ्लिक ने ये स्टोरी लगाई थी, जिसके बाद ghatak bhai ने उनको रिप्लाई करते हुए ये लिखा था। एंड गाइस वो चीज होने के ऑलमोस्ट दो महीने बाद कल आई फ्लिक ने अपनी स्टोरी से ये लिखा, BGI is the grind final, पहले खुद का टीम देख लो वाले कमेंट अब नहीं आएंगे, दोनों टीम टॉप पे, अब बोलना। अब गाइस स्टिल क्योंकि यहाँ पर आई फ्लिक ने ghatak bhai का नाम मेंशन नहीं किया, बट लुक्स लाइक ये इसी के रिलेटेड है। और गाइस नेक्स्ट अपडेट है टीम Godlike के COMEBACK के रिलेटेड, जो कि निकल कर आती है मेजी की तरफ से। तो जैसे कि गाइस ये वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बताया, लास्ट मैच में हमको Godlike की तरफ से काफी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिली एंड फिर वो चीज पर मेजी ने भी रिएक्ट किया, तो आप देखिए।
भला तो सब भला, मतलब अगर वो क्वालिफाई हो रहे हैं, अगर वो खेल रहे हैं और अच्छा खेल रहे हैं तो फर्क नहीं पड़ता कौन से चार प्लेइंग फोर हैं, बस उन्हें अच्छा खेलना है, that's all. और वो बहुत अच्छा खेल के गए, एक और सिंगल मुकाबला उन्हें अच्छा खेलना था, आठ पॉइंट और आते, एटलीस्ट उनका COMEBACK आया, उनके फैंस खुश होंगे, वो खुद भी खुश होंगे कि इतना ज्यादा डाउनफॉल के बाद फाइनली उनके सारे प्लेयर्स फॉर्म में है। बट एक और चीज है जो मुझे समझ में आई है वो ये है कि Godlike एग्रेसिव खेले तभी उनके लिए सही होता है। वो पैसिव खेलने के लिए जाते हैं और फिनिशेस नहीं निकाल पाते, लेकिन जब जब उन्होंने एग्रेसिव खेला है तब तब उनकी टीम बहुत आगे गई है। उनके पास प्लेसमेंट पॉइंट कम है, फिनिशेस एक बार फिर से उनके पास ज्यादा है, तो एग्रेसिव जब भी वो खेलने के लिए जाते हैं बहुत ज्यादा दूर तक जाते हैं। और मैं मान के चल रहा हूं कि शायद वापस टीम Godlike अपने एग्रेसिव फॉर्म में ही खेले, उनके लिए वही सही है। पैसिव उन्हें सूट नहीं करता और शायद वो खेले भी ना।
तो मेरे हिसाब से उनका एग्रेसिव वाला गेम प्ले उनके लिए बहुत सही है।
बट गाइस स्टिल क्योंकि GodLike राउंड थ्री के लिए क्वालिफाई नहीं हो पाए उनको वापस से राउंड टू खेलना होगा विद सम अदर टीम, तो वो चीज के रिलेटेड भी मिसी ने रिएक्ट किया कि क्यों राउंड टू काफी डिफिकल्ट होने वाला है, तो आप देखिए।
सबसे बड़ी बात जिसकी चर्चा हम लोग बहुत टाइम से कर रहे हैं कि राउंड टू राउंड थ्री क्यों इंपॉर्टेंट है। राउंड थ्री में आपको लोअर ब्रैकेट खेलने का भी मौका मिलेगा, तो वो सीन है, क्योंकि राउंड टू में क्वालिफाई हुए आगे बढ़े, दूसरा कोई मौका नहीं। बट राउंड थ्री में अगर आप क्वालिफाई हुए तो अच्छी बात है, नहीं हुए तो लोअर ब्रैकेट आपको खेलने का मौका मिलेगा, इसीलिए राउंड थ्री ज्यादा इंपॉर्टेंट।
और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है S A twelve and Yuzvendra Chahal के रिलेटेड। तो गाइस कल हमको Yuzi Chahal S A twelve boot camp पर देखने को मिले एंड उसके रिलेटेड कुछ फोटोज को आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। और गाइस नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है टीम soul के रिलेटेड। तो कल sid भाई ने ये रिवील किया कि प्लेयर्स को काफी डिफिकल्ट हो रही है वो डिवाइस पर अडेप्ट करने के लिए। एग्जैक्टली वो सब पर उन्होंने ये कहा,
We will be playing on Android. उसके बाद भी काफी ज्यादा पेड्स वगैरह हम लोग खेलेंगे एंड्रॉइड पे, डिवाइस पे ही खेलेंगे। बिकॉज मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि डिवाइस का ये है वो है, मैं ये बोल रहा हूँ कि हम लोग का टीम अडेप्ट नहीं कर पा रहा है। इस पे भी ट्विटर पे बहुत लोग मेरे को भर रहे थे, ये तो खेल रहे हैं, ये तो नहीं, क्यों क्यों नहीं खेल पा रहे। होता है ना ऐसा कभी कभी, क्यों नहीं हो सकता? क्रिकेट खेलते हो ना, क्रिकेट देखते हो ना, एक ग्राउंड के कंडीशन एक टीम अडेप्ट कर लेती है, दूसरी टीम नहीं कर पाती। तो थोड़ा कॉमन सेंस लगाया करो। अभी इंसान शायद कर लिया अडेप्ट, ब्लाइंड कर लिया जी, अडेप्ट कर लिया, हम लोग नहीं कर पा रहे। तो उसी को करने के लिए हम लोग ने गेम्स के नंबर्स बढ़ा दिए हैं, हम लोग ने पेड कस्टम स्क्रिम्स उसके नंबर्स बढ़ा दिए हैं ताकि हम लोग भी अडेप्ट कर जाए एंड्रॉइड पे एंड वी प्ले बेटर.
और गाइस टीम soul के रिलेटेड बात कर ही रहे हैं तो नेक्स्ट एक अपडेट निकल कर आती है फिक्सिस की तरफ से। तो उन्होंने भी टीम soul के रिलेटेड कुछ रिएक्ट किया, आप देखिए।
What if s8ul walks off today? See, this is not any official tournament. S8ul walk off कर लेगी तो there will be like major consequences या फिर उनका esports career खत्म हो जाएगा or something. The highest punishment, however, is uh, being blacklisted. कि हाँ next tournaments पे they won't get invites. That's the worst that could happen. But उनका cause भी legit था, तो I don't think उतना कुछ होना चाहिए. But हाँ official tournaments पे अगर हो जाती हैं सारी चीज़ें और uh, people don't adhere, then uh, officials, well, they have a simple policy. Nobody is bigger than the game. और they'll try to provide. And अभी तो रिसेंटली आई गेस क्राफ्टन के जो टूर्नामेंट्स हुए हैं, players have at least gotten better devices.
तो बस गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।